दोस्तों हम लोग भले ही आजादी के अमरितकाल महौसों में जी रहे हों लेकिन आजादी के अमरितकाल महौसों में दलितों की ये स्थिती है कि बाबा साहब भीमराम बेटकर हमेशा कहते थे कि सता जो है हरेक ताले की चाबी है और उस चाबी को पाने के लिए हर वेक्ति को क करनी चाहिए जिसके लिए बावासा भिमराम बेटकर ने बोट देने का अधिकार दिया लेकिन आपको वह तादू कि देखिए पिछले कई दिनों से सोसल मीडिया पर एक वीडियो काफी तेजी से वार हो रहा है वारल वीडियो में एक दलीत समाज का कैंडिडेट नमांकन कर ने को सांबी लोकस्वा सीट पर के कलेक्टरियेट गेट पर पहुचते हैं तो वहां के डिप्टी जो एसपी होते हैं उस वेक्ति को धकेलते हुए बाहर का रास्था दिखा देते हैं आपको उतादू देखिए जिस वेक्ति का वीडियो सोसल मीडिया पर वायरल हो रहा है उस सक्स का नाम जो है छेदू चमार है और छेदू चमार जी पिछले 24 सालों से निर्दलिये चुनाव लड़ रहे हैं और इस बार भी को सांबी लोकस्वा सीट पर निर्दलिये परचा दाखिल करने के लिए नमांकन करने के लिए कलेक्टरिय अट गए थी जहां पर डिप सत्यंद्र तिवारी है वो उसे भगा दिया और छेदू चमार का जब ये वीडियो सोचल मीडिया पर वारल हुआ उसके बाद लोगों ने इस वीडियो को सेर करते हुए अपनी अपनी रिएक्शन दिया वैसे आपको वता दू कि देखिए अब सत्यंद्र तिवारी को अब और अब आपको दोस्तों वता दू कि जो खेदू चमार है उनका समर्तन अब आजाश समाज पार्टी भी कर दिया और अब शेदू चमार आजाश समाज पार्टी से ही को सामबी लोक स्मारशीट पर चुनाव लड़ेगे लेकिन आपको उतादूं कि जिस तरीके से लोकतंत्र को सरमसार करने का काम का सामबी लोकसभाज सीट पर किया गया है उसको लेकर नहा सिंगर ठोर भी छेदुचमार के समर्थन में उतर गई हैं जी हाँ दोस्तों आप सही सुन रहा हैं फोकसिंगर नहा सिंगर ठोर जो है अब छेदुचमार के समर्थन में उतर गई हैं और उनके बारे में सोसल मीडिया के ट्वीटर हैंडल एक्स पर बड़ी बात लिखिए देखिए नहा सिंगर ठोर का यह ऑफिसियल एकाउंट है और देखिए यह क्या सिर करते हुए छेदु रायम के लिखती हैं यह लिखती हैं कि निर्दलिये दलीत परत्यासी छेदु जी का नमांकन खारिज कर दिया गया है दो दिन पहले इनके साथ नमांकन के दौरान पुलिस ने बद सुलूक की ची हैज्टैक लोक्षभा इलेक्शन दो हजार चोवीश तो देखिए छेदु चमार को जिस तरीके से डिप्टी एस्पी के द्वारा खदेल कर बसुलूकी करते हुए छेदी चमार को नमांकन करने से रोक दिया गया और वहां से इनको खदेल कर भगा दिया गया उसके बाद देखिए निया सिंगर ठोर करते हैं निया सिंगर ठोर का नाम ले लेते हैं उनका जो है इसके अलावे निया से अच्छी तरीके से घह अब तक नजराई है जिसको लेकर आपको पता दूं की जो नेह सिंग र侥ार के पती है उनको जाब से निकाल दिया गया फिर अभी जो है नहाज सिंग्रों ठोड और लगआतार इसी तरीके से काम करती गई लेकिन रहा नहीं सिंग्रोंक that कि बहूत वला नाम है वैसे तो बहुत सारे भड़ सारे बश्पूरी जगत में गय का और गाई का है ईकतर और एकट्टर से हैं लेकिन सारी लोग जो असलिल्ता को परोषतें सवाल खड़ा करता है और अब चवाराय के समर्थन में उतर गयी है औशेथी है स्मार्थन में उतर कर उनके वीडियो को स्चेयर करते वे यह कह रहे हैं कि जिस तरीके से इनको नमांकन के नमांकन का इस तरीके से इनको खारिज करने का काम जो है उत्तर परदेश के जो इलेक्शन्स कमिसंस है वो वो जो एक टाक परकर देख रहा है और जिस तरीके से वहां के डिप्टी स्पी के द्वारा वहां पर रिटर्निं यह लुकतंत्र को सरमसार करता है आजादी के 76 साल बाद भी आजादी पर यह सवाल खड़ा करता है कि अगर कोई वेक्ति स्वक्षा से समिधान स्वक्षा से चुनाव लड़ सकता है जिसकी इजाजत भारती समिधान भी देता है जिसकी कलपना और सोत बाबा साहब भिम्राम लेकिन आज देखी कि किस तरीके से जो छेदू चमार हैं वह नांकन करने जाते हैं और वहां पर डिप्टीसपी के द्वारा इनकों साथ बहुत ही बसुलकी होती है उसके बाद आजाद समाज पार्टी समर्थन देती है और वहां से अपने प्रत्यासी खड़े थे अजाद समाज पार्टी से उमिद्वार होंगे तो यह बहुत बढ़ाता कह सकते हैं अजाद समाजपार्टी पर रहे वैसे दोस्तों कौसामी लोगस्वाथ सीट काफी एत्यहासिक सीट है उत्तर प्रदिश की जो 80 लोगस्वा कि यहें नहीं के साथ डिप्टी है स्वेटके द्वारा बजब की गई यहीं नहीं दोस्तों आपको अब हो उत कि देखिए ऐक उसामभी जो लुखसभा चेत्र है जो धर्ति है को सामभी की द्धर्ति और एक बहुत बड़ा गौर उसाली ओतियास कौसामभी कर 실़ कर रहा रहा सब्सक्राइब कर लिए फेस्बुक पर देख रहा है तो फोलो कर लिए